Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि JOA IT के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिससे क्वेश्चंस 100% पूछे जाएंगे, आजकल हम उन टॉपिक्स को डिस्कस कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, उसी में से एक है आपका MS Excel. तो आज हम MS Excel से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कस करेंगे, उसके इंटरफेस पर बात की जाएगी और उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज़ जो MS Excel में इंपॉर्टेंट है उस पर भी हम बातचीत करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम बात करें MS Excel की, तो हम बात करेंगे कि MS Excel क्या है। तो फ्रेंड्स, MS Excel आपको पता होगा कि ये एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। क्या है फ्रेंड्स? MS Excel एक प्रकार का स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। तो स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है, ये आपको पता होगा। अगर हम बात करेंगे फर्स्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर कौन सा था, तो फ्रेंड्स फर्स्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है आपका वीसी कैल्सी। तो याद रखना है, फर्स्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर अगर एग्जाम में पूछा जाएगा तो वो कौन सा था? वीसी कैल्सी। वहीं अगर फ्रेंड्स आपसे पूछें कि एम एस डॉस का फर्स्ट स्प्रेडशीट कौन सा था, तो यहाँ पर बात हो रही है फ्रेंड्स एम एस डॉस की। तो एम एस डॉस का कौन सा है? एम एस डॉस के स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर की बात कर रही हूँ मैं, तो वो है लोटस 1 2 3। तो याद रखना है MS Excel क्या है, ये एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। फर्स्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर कौन सा था, तो वीसी कैल्सी था। एम एस डॉस का स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर कौन सा है, तो वो लोटस 1 2 3 है। और माइक्रोसॉफ्ट का फ्रेंड्स कौन सा है, तो माइक्रोसॉफ्ट का है MS Excel. वहीं एप्पल की अगर हम बात करें तो एप्पल का स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है नंबर्स, गूगल का स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है गूगल शीट्स और लिब्रा ऑफिस का है कैल्सी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी बेसिक एक्सेल से रिलेटेड। I hope ये आपको पता होंगी, और अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, नहीं पता थी, अगर नहीं पता थी तो आपको अब पता चल गई होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, कुछ बेसिक चीज़ों पर बात करते हैं। तो कैसा रहता है MS Excel का इंटरफेस। तो बात करते हैं सबसे पहले आपका ऑफिस बटन आपको यहाँ देखने को मिलता है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है सेव, रीडू, अंडू। तो ये है आपका क्विक एक्सेस टूल बार, आप देख सकते हैं। उसके बाद है नेम बॉक्स। नेम बॉक्स में एड्रेस जो है आपका सेल का, एक्टिव सेल का जो एड्रेस है वो कहाँ लिखा जाता है, तो नेम बॉक्स में लिखा जाता है। तो फ्रेंड्स ये है सिलेक्ट ऑल बटन, अगर आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है तो ये सिलेक्ट ऑल की ऑप्शन मिलेगी।
रोज़ फ्रेंड्स ये हैं वन टू थ्री जो नंबर्स हैं आपकी रोज़ को इंडिकेट करती हैं, कॉलम्स आपके अल्फ़ाबेट को इंडिकेट करते हैं। और ये है फ्रेंड्स एक्टिव सेल, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर है आपका टाइटल बार। तो फ्रेंड्स MS Excel में अगर आप डॉक्यूमेंट को सेव नहीं करते हैं, उसका कोई नाम नहीं रखते हैं, तो बाय डिफ़ॉल्ट MS Excel का नाम क्या होगा? तो इसका नाम होगा बुक वन। याद रखना है बाय डिफ़ॉल्ट क्या रहेगा, बुक वन रहेगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पर रिबन। तो रिबन वाला एरिया ये है जो आपका फॉर्मूला बार या फिर नेम बॉक्स से ऊपर वाला एरिया और टाइटल बार से नीचे वाला एरिया, ये पूरा एरिया क्या कहलाता है, रिबन कहलाता है। इसमें आपके डिफरेंट टैब्स और कमांड्स आ जाएंगी। फिर फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं ये है आपका वर्टिकल स्क्रॉल बार इधर, और नीचे आपको देखने को मिलेगा हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार। फिर है फ्रेंड्स शीट टैब्स। तो फ्रेंड्स ओल्ड वर्जन की अगर हम बात करें तो उसमें बाय डिफ़ॉल्ट कितनी शीट्स हमें देखने को मिलती थी। तो फ्रेंड्स अगर हम ओल्ड वर्जन की बात करें, ओल्ड वर्जन क्या होगा आपका 2003 से पहले, तो बाय डिफ़ॉल्ट थ्री शीट्स देखने को मिलती थी, जैसा आप इसमें भी देख सकते हैं वन टू थ्री। लेकिन अगर हम 2007 के बाद की बात करें तो बाय डिफ़ॉल्ट कितनी शीट्स हैं, तो एक शीट है अब का जो लेटेस्ट वर्जन है। वहीं अगर हम बात करते हैं, ये है फ्रेंड्स यहाँ पे राइट साइड में आप कॉर्नर में देख सकते हैं स्टेटस बार है सबसे नीचे दिया गया, ये है स्टेटस बार। इसी से आगे आएंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार, उसी के साथ व्यू शॉर्टकट्स आप देख सकते हैं, और लास्ट में मिलेगा आपको जूम कंट्रोल, जिसे कि नोटिफिकेशन एरिया भी कहा जाता है। जूम कंट्रोल इसमें, सॉरी नोटिफिकेशन एरिया नहीं कहते इसको, जूम कंट्रोल। इसमें आपको maximum zoom percentage, minimum zoom percentage और बाय डिफ़ॉल्ट जूम परसेंटेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें एक्सेल की तो मैक्सिमम कितना रहता है, फोर परसेंट रहता है मैक्सिमम जूम परसेंटेज। मिनिमम कितना रहेगा टेन परसेंट और बाय डिफ़ॉल्ट कितना रहता है हंड्रेड परसेंट रहता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। वहीं हम बात करेंगे MS Excel का एक्सटेंशन क्या होता है। तो फ्रेंड्स MS Excel का एक्सटेंशन की बात करें तो dot X L S old version में, और न्यू वर्जन की अगर हम बात करेंगे तो एक्स एल एस एक्स रहेगा आपका न्यू वर्जन में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, इम्पॉर्टेंट है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि MS Excel में स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होगी, smallest unit of MS Excel, तो friends smallest unit of MS Excel is cell. वहीं अगर आपसे पूछा जाए कलेक्शन ऑफ सेल क्या होता है, तो friends collection of cell is known as work sheets. तो याद रखना है, इम्पॉर्टेंट है। वहीं पर MS Excel में फ्रेंड्स लास्ट में जहाँ पर कमेंट्स लिखते हैं उसे क्या कहते हैं, तो उसे सेल टिप कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? सेल टिप कहा जाता है। याद रखना है, ये भी इम्पॉर्टेंट है। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपसे पूछा जाए कि मैक्सिमम शीट्स आप कितनी ऐड कर सकते हैं एक्सेल में, तो फ्रेंड्स मैक्सिमम जो शीट्स हैं वो आप ऐड कर सकते हैं, उसकी कोई लिमिट नहीं है। याद रखना है मैक्सिमम शीट्स की नो लिमिट, या फिर as per the size of memory आप बोल सकते हैं। वहीं अगर हम बात करेंगे फ्रेंड्स कि एक सेल के अंदर आप कितने करेक्टर्स लिख सकते हैं, ये आपका जैसे कि एक सेल है जो एक्टिव सेल है उसमें एक सेल में आप कितने करेक्टर्स लिख सकते हैं, तो ये होगा फ्रेंड्स 32,767। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि MS Excel में एक सेल के अंदर जो है कितने करेक्टर्स को लिखा जा सकता है, तो कितने करेक्टर्स को लिखा जा सकता है, 32,767। ये इम्पॉर्टेंट है फ्रेंड्स। वहीं अगर हम बात करेंगे कि रोज़, अगर हम बात करें फ्रेंड्स रोज़ की 2003 ओल्ड वर्जन की अगर हम बात करें तो मैक्सिमम रोज़ कितनी होती थी, तो मैक्सिमम ये है 2003 की मैं बात कर रही हूँ, तो मैक्सिमम रोज़ कितनी होती थी, 65,536 होती थी रोज़। वहीं अगर हम कॉलम्स की बात करें, ये थी रोज़, और वहीं अगर हम कॉलम्स की बात करें तो 256 कॉलम्स होते थे, और लास्ट वाला कॉलम क्या होता था, फोर्थ इंडिकेट करते थे। तो याद रखना है 2003 में मैक्सिमम नंबर ऑफ रोज़ कितनी थी, तो 65,536 थी। वहीं अगर कॉलम्स की बात करें तो 2003 तक कितने थे, तो 256 थे, जिसे इंडिकेट करते थे 256 कॉलम को 4 से। अब बात करते हैं लेटेस्ट वर्जन, तो 2007 के बाद की बात करें तो उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ रोज़ कितनी है, तो फ्रेंड्स रोज़ की बात करें इन 2000।
सेवन। तो कितनी है? Ten thousand four forty eight, sorry, ten lakh forty eight thousand five hundred seventy six हैं रोज़। और कॉलम्स की अगर बात करें तो कॉलम्स कितने हैं? Sixteen thousand three hundred eighty four. तो ये है friends latest version. Latest version कब से? 2007 से 2021 तक। तो ये आप याद रखेंगे, होपफुली इम्पॉर्टेंट है, आपको याद भी रहना चाहिए। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स की फॉर्मूला। MS Excel में फॉर्मूला जो है वो स्टार्ट किससे होता है? तो इक्वल टू साइन से जो है आपका फॉर्मूला स्टार्ट होता है। याद रखना है formula starts with equal to sign in MS Excel. तो फ्रेंड्स ये कुछ बेसिक चीज़ें थी MS Excel से। आइए बात करते हैं अब टैब्स की। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें टैब की तो टोटल टैब्स कितने होते हैं MS Excel में, आइए बात करते हैं। सबसे पहला है होम टैब, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सेकंड है आपका इंसर्ट, थर्ड है पेज लेआउट, फोर्थ है फ्रेंड्स फॉर्मूला, फिफ्थ है डेटा, सिक्स्थ है रिव्यू और सेवेंथ है व्यू टैब। तो टोटल टैब्स हैं सेवन इन MS Excel. कौन कौन से, दोबारा रिपीट करते हैं। Home, insert, page layout, formulas, data, review and view. तो एम एस जो MS Excel है उसमें टोटल कितने टैब्स? सेवन टैब्स। कौन कौन से टैब्स हैं? तो friends home, insert, page layout, formulas, data, review and view. तो आप इमेज में भी देख सकते हैं, इमेज की हेल्प से क्या होता है, जल्दी हमें याद रहता है। तो फ्रेंड्स क्या है कि आप इमेज में भी देख सकते हैं और अगर आप रिटन फॉर्म में देखना चाहते हैं तो दोनों ही ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल है। जैसा आपको अच्छा लगता है आप उस तरह से देख सकते हैं। मेन बात क्या होता है फ्रेंड्स, हमें याद रहना चाहिए, चाहे इमेज की हेल्प से रहे चाहे रिटन फॉर्म में रहे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ इसी के साथ ही आप मेरी वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो friends please I need your support. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे, क्योंकि आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि वही मुझे मोटिवेट करता है नई नई वीडियोस बनाने के लिए। तो अब बात करेंगे फ्रेंड्स, सबसे पहला टैब था जो होम टैब। अब हम बात करेंगे कि होम टैब में मेनली हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलती है। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो होम टैब में मेनली सात चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। तो वो कौन-कौन सी है? सबसे पहला है क्लिपबोर्ड, दूसरा है फॉन्ट, तीसरा है अलाइनमेंट, चौथा है नंबर, पांचवा है स्टाइल, सिक्स्थ नंबर पे सेल है और सेवेंथ नंबर पे एडिटिंग है।
एक बार दोबारा रिपीट करेंगे, clipboard, font, alignment, numbers, style, cells and editing. तो आइए अब एक एक करके बात करते हैं क्लिपबोर्ड के अंदर क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, क्लिपबोर्ड में कोई भी चेंजेस नहीं है, जो चीज़ें एम एस वर्ड में थी वही सेम चीज़ें हमें MS Excel में भी देखने को मिलेगी अंडर क्लिपबोर्ड ऑप्शन। तो कौन-कौन सी चीज़ें थी? Paste, cut, copy and format painter. आप देख सकते हैं paste, cut, copy and format painter था क्लिपबोर्ड में। फॉन्ट में भी वही सारी चीज़ें हैं, फॉन्ट फेस रहेगा, फॉन्ट कलर रहेगा, साइज रहेगा, टेक्स्ट एम्फेसिस रहेगा, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन रहेगा। उसके साथ ही अगर हम ये कलर फिल करना चाहते हैं वो हम देख सकते हैं। तो ये सारी फॉन्ट से रिलेटेड चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिलेगी? फॉन्ट ऑप्शन में देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं थर्ड अलाइनमेंट। अलाइनमेंट में हमें क्या देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स? रैप टेक्स्ट या फिर मर्ज एंड सेंटर। वहीं पैराग्राफ को हम लेफ्ट अलाइन करना चाहते हैं, राइट अलाइन करना चाहते हैं, सेंटर अलाइन करना चाहते हैं, जस्टिफाई करना चाहते हैं। तो पैराग्राफ से रिलेटेड जो भी हम चेंजेस अपने पेज पे करना चाहते हैं तो वो सारी चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिलेगी? अलाइनमेंट में देखने को मिलेगी। तो याद रखना है, अगर हमें दो सेल्स को मर्ज करना है तो हम कहाँ जाएंगे? Merge and centre. Wrap text करना चाहते हैं तो हम कहाँ पर जाएंगे? अंडर होम टैब के अंदर अलाइनमेंट में रैप टेक्स्ट में। अब आते हैं नंबर्स। तो नंबर्स में फ्रेंड्स बहुत सी ऑप्शन देखने को मिलती है। जर्नली नंबर एंटर करना है, परसेंटेज फॉर्म में करना है, करेंसी फॉर्म में करना है, डेट फॉर्म में करना है। तो जिस भी तरह से हम अपनी एक्सेल में नंबर एंटर करना चाहते हैं तो हमें इस ऑप्शन पर जाकर हम सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आते हैं फ्रेंड्स स्टाइल्स पर। स्टाइल्स में हमें मेनली तीन चीज़ें देखने को मिल रही हैं, conditional formatting, format as table और सेल स्टाइल्स। तो याद रखना है स्टाइल्स में तीन चीज़ें, conditional formatting, format as table और सेल स्टाइल्स। फिर आते हैं सेल्स में। सेल्स में हमें इंसर्ट, डिलीट और फॉर्मेट तीन ऑप्शंस देखने को मिल रही हैं। वहीं जाएंगे फ्रेंड्स एडिटिंग, जो कि लास्ट ऑप्शन है होम टैब का। एडिटिंग में हमें ऑटो सम अगर हम करना चाहते हैं, फिल कलर करना चाहते हैं, क्लियर टेक्स्ट करना चाहते हैं, सॉर्ट, सॉर्टिंग एंड अगर हम फिल्टर कोई अप्लाई करना चाहते हैं अपनी एक्सेल शीट में तो हम कहाँ जाएंगे? एडिटिंग पर। फाइंड एंड सिलेक्ट भी फ्रेंड्स हमें एडिटिंग ऑप्शन में मिलेगा, जो कहाँ होगा? होम टैब के अंदर होगा। तो फ्रेंड्स ये कुछ चीज़ें थी होम टैब के अंदर। मेनली क्या याद रखना है? Clipboard, font alignment, Numbers, style, cells and editing. ये सारी ऑप्शंस कहाँ पर? तो ये सारी ऑप्शंस होम टैब के अंदर हमें देखने को मिलेगी। अब आते हैं फ्रेंड्स होम टैब से अगला टैब है हमारा इंसर्ट टैब। तो इंसर्ट टैब की अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमें क्या देखने को मिलेगा? टेबल्स। सेकंड नंबर पर इलस्ट्रेशंस, थर्ड पे एड इन्स, फोर्थ पर चार्ट्स, फिफ्थ में स्पार्क लाइंस, सिक्स्थ में फिल्टर्स, सेवेंथ में लिंक्स, एट्थ पर टेक्स्ट और नाइन्थ में सिंबल्स देखने को मिलेंगे। फिर हम बात करते हैं एक एक करके कि हर टैब में हमें कौन-कौन सी ऑप्शंस मेनली देखने को मिल रही हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इंसर्ट टैब में टेबल्स। तो टेबल्स के अंदर फ्रेंड्स क्या-क्या हमें देखने को मिल रहा है? सबसे पहले पाइवट टेबल, फिर है रिकमेंडेड पाइवट टेबल और टेबल्स। तीन ऑप्शंस आप इमेज में भी देख सकते हैं, pivot table, recommended pivot table और टेबल। टेबल इंसर्ट करना है, किसी डेटा पे अगर हम पाइवट टेबल लगाना चाहते हैं उससे रिलेटेड हमें कहाँ हेल्प मिलेगी? इंसर्ट टैब में हमें पाइवट टेबल देखने को मिलता है। ये इम्पॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि पाइवट टेबल कहाँ होता है। तो इंसर्ट टैब के अंदर टेबल्स ऑप्शन में आपको पाइवट टेबल की ऑप्शन मिल जाएगी। अब बात करते हैं इलस्ट्रेशंस। तो इलस्ट्रेशंस में आपको मेनली क्या-क्या देखने को मिलेगा? तो फ्रेंड्स इलस्ट्रेशंस में आपको देखने को मिलेगी पिक्चर्स, ऑनलाइन पिक्चर्स, वहीं आप शेप्स को इंसर्ट करना चाहते हैं, स्मार्ट आर्ट आप इंसर्ट करना चाहते हैं या फिर कोई स्क्रीनशॉट। तो ये पांच चीज़ें हमें मिलेगी इलस्ट्रेशंस में, याद रखिएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स एड इन्स। तो एड इन्स में हमें दो चीज़ें देखने को मिल रही थी। यही दो चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिली थी? एम एस वर्ड में भी देखने को मिली थी। तो इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है, वो एज इट इज़ सेम है जो एम एस वर्ड में भी थी। तो वो कौन कौन सी चीज़ें थी? एड इन्स में थी आपकी स्टोर एंड माई एड इन्स। अब आते हैं फ्रेंड्स चार्ट्स में। तो चार्ट्स की ऑप्शन हमें कहाँ देखने को मिलेगी? इंसर्ट। वैसे अगर हम नॉर्मली अगर अपना आईक्यू देखें तो इंसर्ट में हम क्या क्या इंसर्ट कर सकते हैं? टेबल इंसर्ट किया जा सकता है, कोई पाइवट टेबल इंसर्ट कर सकते हैं, चार्ट इंसर्ट कर सकते हैं, कोई पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं, लाइन इंसर्ट कर सकते हैं, फिल्टर इंसर्ट कर सकते हैं। तो जो जो चीज़ें मेनली हम अपनी एक्सेल शीट में इंसर्ट कर सकते हैं वो हमें इंसर्ट टैब के अंदर देखने को मिलेगी। तो अब आते हैं चार्ट्स में। तो चार्ट्स में मेनली आपको क्या देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, रिकमेंडेड चार्ट कौन कौन से होते हैं? मेनली तीन तरह के चार्ट्स होते हैं, BPL, bar chart, line chart and pie chart. फिर हमें देखने को मिल रहा है पाइवट चार्ट। तो पाइवट टेबल था टेबल्स ऑप्शन में, लेकिन पाइवट चार्ट मिलेगा आपको चार्ट्स की ऑप्शन में। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका टूर्स। टूर्स में आपको थ्री डी मैप ऑप्शन देखने को मिलेगी। फिर है spark lines, very very important, ये भी पेपर में पूछा गया था। तो स्पार्क लाइंस जो हैं आपको कहाँ देखने को मिलेगी? स्पार्क लाइन ऑप्शन के अंदर। स्पार्क लाइंस कौन कौन सी है? Lines, column, win, loss. तो स्पार्क लाइंस को हम कितनी तरह से दिखा सकते हैं, डिफरेंट वेज से जो है हम ये इस तरह की लाइंस होती हैं जिसमें हम स्टार्टिंग और एंड पॉइंट दिखा सकते हैं, मिनिमम और मैक्सिमम दिखा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इंसर्ट टैब में देखने को मिलेगी। मेनली क्या आता है कि स्पार्क लाइन किस टैब के अंदर ऑप्शन आपको मिलेगी, तो किस टैब में? इंसर्ट टैब में देखने को मिलेगी। अब आते हैं फ्रेंड्स फिल्टर्स पर। फिल्टर्स में हमें स्लाइसर और टाइमलाइन मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो चीज़ें हमें फिल्टर में देखने को मिल रही हैं। लिंक्स में हमें हाइपर लिंक्स मिल रहा है। टेक्स्ट में हमें text box, header and footer, word art और ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। सिंबल्स फ्रेंड्स सेम वैसा ही है, इसमें दो चीज़ें देखने को मिल रही हैं, इक्वेशंस एंड सिंबल्स। तो ये सारी चीज़ें थी इंसर्ट टैब के अंदर। अब आएंगे फ्रेंड्स हम पेज लेआउट। तो पेज लेआउट में हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं, आइए उस पर भी डिस्कशन कर लेते हैं। फ्रेंड्स पेज लेआउट में हमें पांच चीज़ें देखने को मिल रही हैं, कौन-कौन सी है वो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले है थीम्स, सेकंड है पेज सेटअप, थर्ड है स्केल टू फिट, फोर्थ है शीट ऑप्शंस और फिफ्थ है अरेंज। तो ये पांच चीज़ें कहाँ मिलेगी? पेज लेआउट में। अगर हम कोई थीम सिलेक्ट करना चाहते हैं तो पेज लेआउट, पेज से रिलेटेड कोई भी हम मार्जिन, ओरिएंटेशन, साइज, ये सारी चीज़ें page layout, scale to fit, ठीक है। अगर हम किसी भी तरह की विड्थ, हाइट या स्केलिंग करना चाहते हैं पेज में तो पेज लेआउट ऑप्शन में जाएंगे। शीट से रिलेटेड ऑप्शंस जैसे कि ग्रिड लाइन या हेडिंग हमें सिलेक्ट करनी है तो पेज लेआउट में जाएंगे। और अरेंज करना है हमें अपने पेज को, जैसे कि फॉरवर्ड कौन सा करना चाहते हैं, सेंड बैकवर्ड, बैकवर्ड में कौन सा पेज रखना चाहते हैं, अलाइनमेंट, तो ये सारी चीज़ें हमें अरेंज में देखने को मिलेगी। एक एक करके बात करते हैं सभी टैब्स की और सब टैब्स की। तो फ्रेंड्स थीम्स में बात करें तो थीम्स में हमें मेनली चार चीज़ें देखने को मिलेगी, थीम्स, कलर्स, फॉन्ट और इफेक्ट। आप देख सकते हैं इमेज में भी थीम्स, कलर, फॉन्ट्स और इफेक्ट्स।
थोड़ा क्लियर कर देती हूँ स्क्रीन, तब आप अच्छे से देख पाएंगे। तो थीम्स में मेनली चार चीज़ें, थीम्स, कलर, फॉन्ट और इफेक्ट देखने को हमें मिला। फिर आते हैं पेज सेटअप में। पेज सेटअप में हमें मार्जिन, अगर हमें पेज का मार्जिन सिलेक्ट करना है, पेज ओरिएंटेशन, तो ये मैंने बताया था ओरिएंटेशन कितनी तरह की, दो तरह की, landscape and portrait. By default होती है पोर्ट्रेट। फिर पेज का साइज़, ये ऑप्शन भी पेज सेटअप में मिलेगी। प्रिंट एरिया, ब्रेक करना चाहते हैं पेज को, पेज बैकग्राउंड सिलेक्ट करना चाहते हैं या प्रिंट टाइटल करना चाहते हैं, तो ये सारी ऑप्शन पेज सेटअप में देखने को मिल रही हैं। अब आते हैं स्केल टू फिट। अगर हमें पेज की विड्थ या फिर हाइट या फिर स्केलिंग करनी है तो स्केल टू फिट ऑप्शन में जाना पड़ेगा। वहीं आते हैं शीट ऑप्शंस में फ्रेंड्स, तो अगर हमें पेज में ग्रिड लाइंस ऐड करनी है, हेडिंग ऐड करनी है, व्यू मोड पे रखना है, प्रिंट करना है, तो हमें शीट ऑप्शंस की हेल्प लेनी पड़ेगी। अरेंज में फ्रेंड्स हमें bring forward, send backward, selector pane, align, group और रोटेट, ये सारी ऑप्शंस देखने को मिल रही हैं। तो पेज लेआउट में मेनली पांच sub tabs, themes, page setup, scale to fit, sheets options and arrange. चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट फॉर्मूलाज की। तो फ्रेंड्स फॉर्मूलाज में मेनली हमें चार चीज़ें देखने को मिल रही हैं। आइए बात करते हैं। सबसे पहला है फंक्शन लाइब्रेरी, सेकंड है आपका डिफाइंड नेम्स, थर्ड है फॉर्मूला ऑडिटिंग और फोर्थ है कैलकुलेशंस। एक एक करके बात करेंगे सभी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं फंक्शन लाइब्रेरी। तो फंक्शन लाइब्रेरी में फ्रेंड्स हमें क्या देखने को मिल रहा है, ये सॉरी पिछला जो है कॉपी पेस्ट हो गया है, तो हम यही इमेज से बात करेंगे। फंक्शन लाइब्रेरी में हमें insert functions, auto sum, recently used, financial, logic, text, date and time अगर हम एंटर करना चाहते हैं, lookup and references, math and trigonometry, more functions. तो फ्रेंड्स फंक्शंस में मेनली जो जो फंक्शंस प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं हमारे, जो हम एक्सेल शीट में एंटर करना चाहते हैं, तो वो सभी हमें कहाँ देखने को मिलेंगे, वो सब हमें देखने को मिलेंगे आपके फंक्शन लाइब्रेरी में। और फंक्शन लाइब्रेरी में मेनली क्या-क्या देखने को मिलेगा, तो फ्रेंड्स फंक्शन लाइब्रेरी में मेनली देखने को मिलेगा, एक बार मैं दोबारा बता देती हूँ आपको, दोबारा हम रिपीट करेंगे।
सबसे पहले है इंसर्ट फंक्शन, फिर है ऑटो सम, रिसेंटली यूज्ड, अगर हमने कोई फंक्शन किया है उसको हम दोबारा यूज़ करना चाहते हैं, financial related functions, logical related function, text, date and time, lookup and references, math and trigonometry and more functions. ये कहाँ पर मिले? फंक्शन लाइब्रेरी में। फिर आएंगे friends defined names. Defined name में हमें क्या मिला? Name manager, define names, use in formulas, create from selection. तो चार चीज़ें देखने को मिली डिफाइंड नेम्स में, name manager, defined names, use in formulas या क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन। अब आते हैं फ्रेंड्स फार्मूला ऑडिटिंग। तो फार्मूला ऑडिटिंग में हमें क्या क्या देखने को मिल रहा है? बहुत सी चीज़ें देखने को मिल रही हैं फार्मूला ऑडिटिंग में। आइए एक एक करके बात करते हैं सभी पर। सबसे पहले है फ्रेंड्स ट्रेस प्रीसेंडेंट्स। आप देख सकते हैं ट्रेस प्रीसेंडेंट्स का वहाँ मिलेगा हमें फार्मूला ऑडिटिंग में। फिर है ट्रेस डिपेंडेंट्स, फिर है रिमूव एरोज, फिर है show formulas, error checking, evaluate formula या वॉच विंडोज़। तो ये सारी ऑप्शन कहाँ देखने को हमें मिल रही है? फार्मूला ऑडिटिंग में। ठीक है, अगर हमें कोई भी एरो रिमूव करना है, कोई भी फार्मूला शो करना है, कोई भी एरर चेक करना है, इवैल्यूएट करना है किसी भी फार्मूले को या कोई भी विंडो देखनी है तो हम कहाँ जाएंगे? फार्मूला ऑडिटिंग में। फिर है फ्रेंड्स फोर्थ ऑप्शन फार्मूला का कैलकुलेशन। तो कैलकुलेशन में हमें मेनली जो ऑप्शंस देखने को मिल रही हैं वो है कैलकुलेटर ऑप्शंस, कैलकुलेट नाउ या फिर कैलकुलेट शीट। तीन ऑप्शंस देखने को मिली हमें, कैलकुलेट ऑप्शंस, कैलकुलेट नाउ और कैलकुलेट शीट्स। ये थी फ्रेंड्स फार्मूला टैब से रिलेटेड चीज़ें। अब आएंगे हम डेटा टैब पर। तो फ्रेंड्स डेटा टैब में मेनली सात चीज़ें देखने को मिल रही हैं। कौन-कौन सी हैं वो? Get external data, get and transform, connections. तो फ्रेंड्स टैब जो डेटा टैब है मेनली हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं इसमें, आइए बात करते हैं। तो सबसे पहले है गेट एक्सटर्नल डेटा, सेकंड है गेट एंड ट्रांसफॉर्म, थर्ड है कनेक्शंस, फोर्थ है सॉर्टिंग एंड फिल्टर, फिफ्थ है डेटा टूल्स, सिक्स्थ है फॉरकास्ट और सेवेंथ है आउटलाइन। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिली? डेटा टैब में देखने को मिली। आइए एक एक करके बात करते हैं कि हर सब टैब में अंदर कौन-कौन सी ऑप्शंस हैं। तो फ्रेंड्स गेट एक्सटर्नल डेटा में अगर हम बात करें तो अगर हमें कोई भी डेटा एक्सटर्नली इंसर्ट करना है अपनी एक्सेल शीट में तो हम कहाँ कहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले है फ्रॉम एक्सेस, फिर है फ्रॉम वेब से, from text, from other sources या फिर एग्जिस्टिंग कनेक्शंस। तो ये सारी ऑप्शंस हमें कहाँ देखने को मिलेगी, गेट एक्सटर्नल डेटा, अगर कोई भी डेटा एक्सटर्नली हमें इंसर्ट करना है। फिर है फ्रेंड्स नेक्स्ट हमारा get transform, get and transform. तो इसमें हमें न्यू क्वेरी देखने को मिलेगा, शो क्वेरीज, फिर है हमारा फ्रॉम टेबल्स और फोर्थ है हमारा रीसेंट सोर्सेज। तो कितने ऑप्शंस, चार options, new query, show queries, from tables या फिर रीसेंट सोर्सेज। अब आते हैं नेक्स्ट कनेक्शंस, सॉरी कनेक्शंस हमने डिस्कस कर लिया। कनेक्शंस में हम किस पर जाएंगे, क्लियर कर देती हूँ थोड़ा। तो अब आते हैं कनेक्शंस पर। कनेक्शंस में सबसे पहला क्या है, रिफ्रेश ऑल, फिर है कनेक्शंस, फिर है प्रॉपर्टीज़ और फिर है एडिट लिंक्स। तो कनेक्शन में कितनी ऑप्शंस, चार options, refresh all, connections, properties या एडिट लिंक। फिर आता है सॉर्ट एंड फिल्टर। तो सॉर्ट एंड फिल्टर में फ्रेंड्स कौन कौन सी ऑप्शन देखने को मिल रही है। सॉर्टिंग अगर हम करना चाहते हैं, फिल्टर अप्लाई करना चाहते हैं डेटा पर, क्लियर करना चाहते हैं, री अप्लाई करना चाहते हैं या एडवांस्ड फॉर्म का कोई भी फिल्टर अप्लाई करना चाहते हैं, तो कहाँ देखने को मिलेगा, सॉर्ट एंड फिल्टर में देखने को मिलेगा। तो सॉर्ट एंड फिल्टर में सॉर्ट, फिल्टर, क्लियर, री अप्लाई या फिर एडवांस्ड, ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही हैं। अब आते हैं डेटा टूल्स पर। तो फ्रेंड्स डेटा टूल्स में हमें मेनली क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं, आइए उस पर बात करते हैं। तो डेटा टूल्स में सबसे पहला है टेक्स्ट टू कॉलम। अगर हमें कोई भी टेक्स्ट कॉलम में ट्रांसपोज करना है तो टेक्स्ट टू कॉलम ऑप्शंस में जा सकते हैं। फिर है फ्लैश फिल, फिर है रिमूव डुप्लीकेसी। अगर हमें कोई भी डुप्लीकेसी रिमूव करनी है तो डेटा टूल्स में जाकर आप रिमूव कर सकते हैं। डेटा वैलिडेशन, अगर हमें किसी भी डेटा को वैलिडेट करना है तो डेटा टूल्स में जा सकते हैं। वो कहाँ मिलेगा आपको, डेटा टैब के अंदर मिलेगा। कंसोलिडेट करना है एक्सेल को, कोई भी रिलेशनशिप अगर आप बिल्ड करना चाहते हैं टेबल्स में तो वो भी हमें डेटा टूल्स के अंदर, मतलब डेटा से रिलेटेड कोई भी टूल अगर आप इंसर्ट करना चाहते हैं तो डेटा टूल्स में आप जा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स डेटा टूल्स हमने डिस्कस कर लिया, अब आते हैं फॉरकास्ट पर। तो फॉरकास्ट की अगर हम बात करें तो फॉरकास्ट में हमें दो ही चीज़ें देखने को मिल रही हैं, पहला है व्हाट इफ एनालिसिस और दूसरा है forecast sheet. What if analysis important है, तो व्हाट इफ एनालिसिस कहाँ देखने को मिलेगा? डेटा ऑप्शंस में आपको फॉरकास्ट के अंदर व्हाट इफ एनालिसिस देखने को मिलेगा, ठीक है। व्हाट इफ एनालिसिस कोई भी कंडीशन अगर अप्लाई करना चाहते हैं आप किसी भी टेबल में एक्सेल में, तो व्हाट इफ एनालिसिस का यूज़ करते हैं। फिर है लास्ट हमारा आउटलाइन ऑप्शन। तो आउटलाइन ऑप्शन में तीन ही चीज़ें देखने को मिल रही हैं, group, ungroup and sub total. तो आउटलाइन में कितनी चीज़ें? तीन चीज़ें, group, ungroup and sub total. तो फ्रेंड्स डेटा टैब से रिलेटेड बात की, डेटा टैब में सात चीज़ें देखने को मिली, कौन सी थी? Get external data, get and transform, connections, sort and filter, data tools, forecast and outline. अब बात करेंगे रिव्यू टैब के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो बात करते हैं रिव्यू टैब की। तो रिव्यू टैब में मैंने आपको पहले भी बताया था, सेम जैसे कि एम एस वर्ड में था, प्रूफिंग सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि प्रूफिंग में हमें दो चीज़ें देखने को मिलती है, स्पेलिंग एंड ग्रामर, और दूसरा है थेसोरस। तो फ्रेंड्स थेसोरस की शॉर्टकट की भी मैंने बताई थी, शिफ्ट प्लस एफ सेवन है। स्पेल ग्रामर, अगर ग्रामर हमें स्पेलिंग चेक करनी है तो उसकी सिंपल एफ सेवन जो होगी शॉर्टकट की होगी। तो प्रूफिंग कहाँ पर देखने को मिलेगा? रिव्यू टैब में। थेसोरस ऑप्शन कहाँ मिलेगी? तो रिव्यू के प्रूफिंग टैब के अंदर। याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एम एस वर्ड में भी मैंने आपको बताया था। फिर है सेकंड ऑप्शन फ्रेंड इनसाइट्स। तो सबसे पहले मेन टैब्स की बात करेंगे। रिव्यू में एक था प्रूफिंग, फिर है इनसाइट, थर्ड है लैंग्वेज, फोर्थ है कमेंट और फिफ्थ है चेंजेस। तो रिव्यू की हमने डिस्कस कर ली, spelling, grammar and thesaurus. Second है इंसाइट्स। इनसाइट में हमें स्मार्ट लुकअप ऑप्शन देखने को मिलेगा। फिर आता है फ्रेंड्स लैंग्वेज। लैंग्वेज हमें ट्रांसलेट ऑप्शन देखने को मिल रही है। फिर आएंगे हम कमेंट्स में। तो कमेंट्स में हम न्यू कमेंट एंटर करना चाहते हैं, डिलीट करना चाहते हैं कोई भी कमेंट, प्रीवियस कमेंट पर जाना चाहते हैं, नेक्स्ट कमेंट पर जाना चाहते हैं, या फिर हम आपके शो एंड हाइड कमेंट, किसी भी कमेंट को हमने हाइड करना है, शो करना है, तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं। फिर है शो ऑल कमेंट्स या फिर शो इंक्स। तो ये सारी चीज़ें हमें कहाँ देखने को मिली? कमेंट से रिलेटेड कमेंट्स टैब में, और वो कहाँ पर था? रिव्यू टैब के अंदर। फिर है लास्ट फ्रेंड्स इसमें चेंजेस। तो फ्रेंड्स चेंजेस में मेनली हमें अगर अपनी एक्सेल शीट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, कोई पासवर्ड उसमें इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम रिव्यू टैब में चेंजेस के अंदर वो कर सकते हैं। तो कौन-कौन से ऑप्शंस हमें देखने को मिलेंगे इसमें? Protect sheet, protect workbook, share workbook, protect and share workbook, allow user to edit ranges या फिर ट्रैक चेंजेस। तो ये छह ऑप्शंस हमें कहाँ देखने को मिली? चेंजेस के अंदर देखने को मिली। तो ये तो थे फ्रेंड्स रिव्यू। तो रिव्यू में कितने मेन ऑप्शंस? पांच। कौन कौन से? Proofing, insights, language, comments and changes. इसमें फ्रेंड्स प्रूफिंग ही सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जिसमें थेसोरस पूछा जाता है। अब आते हैं लास्ट टैब जो कि व्यू टैब है। तो व्यू टैब के बारे में बात कर लेते हैं। तो व्यू टैब में फ्रेंड्स पांच चीज़ें देखने को मिल रही हैं मेनली। कौन कौन सी हैं वो आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है वर्कबुक व्यूज़, दूसरा है शो, तीसरा है जूम, फोर्थ है विंडोज़ और सबसे पांचवें नंबर पे हमारा प्यारा राज दुलारा मैक्रोज। तो फ्रेंड्स बात करते हैं सबसे ज़्यादा पूछे जाना वाला क्वेश्चन कौन सा है कि मैक्रोज कौन से टैब में देखने को मिलता है। तो व्यू टैब में हमें मैक्रोज की ऑप्शन मिलती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट बात करते हैं फ्रेंड्स एक एक करके हर एक सब टैब की। तो वर्क वर्कबुक व्यू की अगर हम बात करें तो इसमें हम कितने तरह के व्यूज़ देख सकते हैं। देखिए सबसे पहला है नॉर्मल व्यू, फिर है page break preview, page layout या फिर कस्टम व्यू। तो ये चार ऑप्शंस देखने को हमें मिले वर्कबुक व्यू में। नॉर्मली अगर हम अपनी वर्कबुक देखना सक, देखना चाहते हैं, पेज ब्रेक करके, पेज लेआउट या फिर कस्टम व्यू। तो ये सारी चीज़ें थी वर्कबुक व्यूज़। तो वर्कबुक व्यूज़ कितने तरह के होते हैं? चार तरह के होते हैं। नॉर्मल व्यू हो सकता है, पेज ब्रेक व्यू हो सकता है, पेज लेआउट या फिर कस्टम व्यू। फिर है शो फ्रेंड। शो में हमें क्या चार चीज़ें देखने को मिल रही हैं, कौन कौन सी है? रूलर है, ग्रिड लाइंस हैं, फॉर्मूला बार है और हेडिंग। तो शो में क्या क्या देखने को मिला? Rule, rules, grid lines, formula bar और हेडिंग। फिर है जूम। तो जूम सेम ही रहेगा, इसमें हम जूम कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट या फिर जूम टू सिलेक्शन। जितना हमने सिलेक्ट किया है पोर्शन उतना अगर हम जूम करना चाहते हैं तो हम व्यू टैब में जूम के अंदर जूम टू सिलेक्शन पर जा सकते हैं। फिर है विंडोज़ फ्रेंड। विंडोज़ में हमें क्या क्या देखने को मिल रहा है? New window, arrange all, freeze pane. Freeze pane मतलब अगर हमें दो ही जो रोज़ हैं या कॉलम्स है उसकी रिक्वायरमेंट है, बाकी शीट की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो हम उतना फ्रीज कर सकते हैं।
ताकि जितनी हमें रिक्वायरमेंट है उतना ही हमें शो होता रहे, बाकी जो एक्सेल है वो हमें शो ना हो। तीन कॉलम की रिक्वायरमेंट है, तीन रोज़ की रिक्वायरमेंट है, तो हम उनको फ्रीज कर सकते हैं। फिर है स्प्लिट की ऑप्शन देखने को मिलेगी, hide option and unhide option. किसी भी रो या कॉलम को हम हाइड करना चाहते हैं, अनहाइड करना चाहते हैं, स्प्लिट करना चाहते हैं, तो वो सब हमें विंडोज़ टैब में देखने को मिलेगा। फिर है मैक्रोज। मैक्रोज बहुत इंपॉर्टेंट है to automate the repetitive task, तो उसके लिए मैक्रोज का यूज़ किया जाता है। और फ्रेंड्स मैक्रोज अगर हमें डायरेक्टली इंसर्ट करना है, मैक्रोज फंक्शन यूज़ करना है, तो उसकी शॉर्टकट की क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। चलिए अगले बात करते हैं। अब हम जो हमारे मेन टैब्स थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अब फ्रेंड्स बात करते हैं जो व्यू के साथ में टैब होता है, इसे हेल्प भी हम बोल सकते हैं। तो हेल्प में मेनली हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा, ये सेम वही है जैसा एम एस वर्ड में भी था। Add a comment, insert a table, freeze the top row, create a filter या फिर चेंज द टैब कलर. तो ये सारी चीज़ें देखने को मिली हमें हेल्प ऑप्शन में, जो कि व्यू टैब के साथ था। फाइल था सबसे पहले, होम से पहले, तो इसमें वही सेम चीज़ें हैं जो एम एस वर्ड में भी थी। न्यू फाइल क्रिएट करना चाहते हैं, ओपन करना चाहते हैं, सेव करना चाहते हैं, save as, print, share, export, publish, close, accounts या ऑप्शन। तो ये सारी चीज़ें थी फाइल के अंदर। तो इसमें कुछ ज़्यादा खास नहीं है, सेम है। अब बात करेंगे कुछ शॉर्टकट कीज़ जो कि इम्पॉर्टेंट है। सबसे पहले बात करते हैं कंट्रोल एन। तो कंट्रोल एन का यूज़ करते हैं हम कोई भी नई वर्कबुक अगर हम क्रिएट करना चाहते हैं एक्सेल में, तो उसके लिए कंट्रोल एन का यूज़ होगा। कंट्रोल ओ का यूज़ होगा ओपन एंड एग्जिस्टिंग वर्कबुक। अगर हम ऑलरेडी कोई वर्कबुक हमने बनाई है तो उसे हम अगर ओपन करना चाहते हैं तो शॉर्टकट की क्या होगी, कंट्रोल ओ। एफ ट्वेल्व होगा friends open the save as dialog box. तो उस डायलॉग बॉक्स को अगर सेव करना हो, open the save as dialog box के लिए एफ ट्वेल्व शॉर्टकट की का यूज़ होगा। फिर है कंट्रोल डब्ल्यू। कंट्रोल डब्ल्यू है क्लोज अ वर्कबुक। अगर हम वर्कबुक को क्लोज करना चाहते हैं तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे कंट्रोल डब्ल्यू का। फिर है friends control plus F four. अगर हम किसी एक्सेल, देखिए इसमें चेंजेस हैं कुछ, आपको ध्यान से देखना है। अगर हमें वर्कबुक क्लोज करनी है तो कंट्रोल डब्ल्यू, अगर हमें एक्सेल क्लोज करनी है तो कंट्रोल प्लस एफ फोर होगा। अब हमें friends insert a new workbook insert करना चाहते हैं एक नई वर्कबुक को, तो हम उसके लिए शिफ्ट प्लस एफ इलेवन की का यूज़ करेंगे। क्रिएट अ बार चार्ट, अगर हम फ्रेंड्स अपनी एक्सेल शीट में कोई बार चार्ट इंसर्ट करना चाहते हैं, कोई बार चार्ट बनाना चाहते हैं, तो शॉर्टकट की क्या होगी? एफ इलेवन। याद रखना है, इंपॉर्टेंट है ये। नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारा कंट्रोल टैब। कंट्रोल टैब का हम यूज़ क्यों करेंगे? स्विच बिटवीन ओपन वर्कबुक्स। तो अगर हमारी ओपन वर्कबुक्स जो हैं उसके बीच में हम स्विच करना चाहते हैं तो कंट्रोल टैब का यूज़ करेंगे। इसी के साथ होता है ऑल्ट टैब। ऑल्ट टैब का यूज़ क्यों करते हैं? ओपन एप्लीकेशंस, ये है ओपन वर्कबुक, लेकिन अगर हमें ओपन एप्लीकेशंस जो हैं हमारी उसके बीच में स्विच करना है तो ऑल्ट टैब का यूज़ करेंगे। ये आप कैसे याद रखना, A for alt and A for application, ठीक है। अगर एप्लीकेशन के बीच में स्विच करना है तो ऑल्ट टैब का यूज़ होगा, लेकिन अगर हमें वर्कबुक के बीच में स्विच करना है तो कंट्रोल टैब का यूज़ होगा। कई बार बच्चे इन दोनों चीज़ों में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये इसकी क्लियर एक्सप्लेनेशन है, होपफुली आपको याद रहेगी। फिर आते हैं फ्रेंड्स हम shift plus F three. Shift plus F three होता है MS Excel में use insert a function. M S Word में हम शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज़ क्यों कर रहे थे? चेंज केस के लिए हम यूज़ कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर हम यूज़ करेंगे किसी भी फंक्शन को इंसर्ट करने के लिए। तो ये कुछ डिफरेंस है, याद रखना है आपको। MS Excel में शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज़ होगा किसी भी फंक्शन को इंसर्ट करने के लिए। इंसर्ट अ वर्कशीट, अगर हम फ्रेंड्स किसी भी वर्कशीट को इंसर्ट करना चाहते हैं तो ऑल्ट शिफ्ट और एफ वन का यूज़ करेंगे। देखिए friends, insert a new worksheet, shift F eleven था, तो दो शॉर्टकट कीज़ है किसी भी वर्कशीट को इंसर्ट करने के लिए। शिफ्ट एफ इलेवन होगा किसी भी इंसर्ट करना चाहते हैं अगर हम वर्कशीट को, और ऑल्ट शिफ्ट एफ वन भी हो सकता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है friends select a entire row. अगर हम पूरी की पूरी रो सिलेक्ट करना चाहते हैं उसके लिए शिफ्ट प्लस स्पेस बार, और अगर हम किसी भी पूरे कॉलम को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए कंट्रोल प्लस स्पेस बार। इसमें भी क्या होता है, कंफ्यूज हो जाते हैं, तो याद रखना है column, C for column, C for control. तो अगर हमें कॉलम सिलेक्ट करना है तो कंट्रोल प्लस करेंगे, रो सिलेक्ट करना है तो शिफ्ट प्लस करेंगे। तो याद रहेगा होपफुली। अगर फ्रेंड्स हमने सिलेक्ट इंटायर वर्कशीट, अगर पूरी की पूरी वर्कशीट सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वैसे तो वो कंट्रोल प्लस ए से भी सिलेक्ट हो जाती है, लेकिन इसकी शॉर्टकट की अगर आपसे कंट्रोल ए ऑप्शन में ना हो तो दूसरी भी आपको पता होनी चाहिए, वो क्या होगी, कंट्रोल शिफ्ट प्लस स्पेस। तो ये दबाएंगे आप अगर आप पूरी वर्कशीट को सिलेक्ट करना चाहते हैं।
अब है एफ टू। एफ टू का यूज़ क्यों होता है? एडिट अ सेल। अगर आप आ, सेल को रीनेम करना चाहते हैं तो उसके लिए एडिट अ सेल, सेल में एडिटिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए एफ टू का यूज़ होगा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका हाइड द सिलेक्टेड रो। तो रो के लिए होगा कंट्रोल नाइन और कॉलम के लिए होगा कंट्रोल ज़ीरो। अगर हमने रो हाइड करनी है तो कंट्रोल नाइन प्रेस करेंगे, अगर हमने कॉलम हाइड करना है तो कंट्रोल ज़ीरो का हम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है friends control end. Control end का यूज़ हम क्यों करेंगे? अगर हमें लास्ट वर्कशीट पर जाना है, डायरेक्टली हम लास्ट वर्कशीट पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का यूज़ करेंगे? उसके लिए कंट्रोल एंड का यूज़ करेंगे। और इसी का ऑपोजिट फ्रेंड्स, अगर हम डायरेक्टली फर्स्ट शीट पर आना चाहते हैं, first beginning of the worksheet, तो उसके लिए हम किसका यूज़ करेंगे? उसके लिए हम यूज़ करेंगे कंट्रोल होम का। याद रखना है आपको, इम्पॉर्टेंट है। फिर है friends current time. Current time के लिए अगर हमें करंट टाइम इंसर्ट करना है तो उसके लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट और सेमी कॉलन। याद रखिएगा टाइम जो है लंबा चलता है तो इसका फॉर्मूला भी लंबा होगा, कंट्रोल शिफ्ट और सेमी कॉलन। लेकिन करंट डेट, डेट क्या है? करंट एंड सेमी कॉलन। तो याद रखना है, कंफ्यूज मत होना इन दोनों में। करंट डेट पूछा जाए तो control semi colon, current time पूछा जाए तो control shift and semi colon. फिर है कॉलम्स के लिए हम किसको इंडिकेट करते हैं? अल्फ़ाबेट्स एंड रो इंडिकेट करती हैं नंबर्स को। तो फ्रेंड्स ये कुछ चीज़ें थी जो इम्पोर्टेंट थी एक्सेल से रिलेटेड, उसके इंटरफेस से रिलेटेड। तो होपफुली फ्रेंड्स आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friends, thank you for watching my video and all the best for your exam. Thank you friends.